Hello friends, welcome to knowledge with Sandeep Nagar. इस वीडियो में मैं आपको chapter ten class twelfth NCERT line to line explain करूंगा। प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखें, स्किप न करें। आइए सबसे पहले बात करते हैं चैप्टर के नेम के बारे में। तो चैप्टर का नेम है microbes in human welfare. Microbes का मतलब है ऐसे ऑर्गेनिज्म, ऐसे छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म जो हमें नेक्ड आई से दिखाई नहीं दे सकते हैं। उनका human welfare, उनका मनुष्य के जीवन में क्या रोल है, इसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। मतलब उनका क्या रोल है, उनका क्या उपयोग होता है हमारी डेली लाइफ के अंदर। तो आइए सबसे पहले चैप्टर के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ते हैं। चैप्टर का इंट्रोडक्शन क्या है। Besides macroscopic plant and animals, macroscopic का मतलब होता है ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म जो हमें आसानी से दिखाई दे सकते हैं। तो प्लांट और एनिमल्स ऐसे हैं जो हमें आसानी से दिखाई दे सकते हैं। Microbes are major component of the biological system on earth. Microbes जो होते हैं वो एक बड़ा कंपोनेंट रखते हैं अर्थ पर बायोलॉजिकल। तो बायोलॉजिकल सिस्टम के अंदर प्लांट भी होते हैं, एनिमल भी होते हैं। इसी तरीके से microbes का भी एक बड़ा रोल होता है, एक बड़ा कंपोनेंट है बायोलॉजिकल सिस्टम के अंदर। You have studied about the diversity in living organism in class eleventh. Diversity का मतलब है जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं अर्थ पर, तो अर्थ पर ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म के बारे में आपने class -11th के अंदर पढ़ा हुआ है। Do you remember which kingdom among the living organism contain micro organism? क्या आपको याद है कि कौन-कौन से किंगडम्स हैं जिनके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म शामिल थे? तो वो तीन थे। नंबर फर्स्ट था किंगडम मोनेरा, नंबर सेकंड है आपका किंगडम प्रोटिस्टा और नंबर थर्ड है आपका किंगडम फंगी। ठीक है भाई, तो तीन थे आपके जिनके अंदर हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को पढ़ते हैं। किंगडम मोनेरा के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमें देखने को मिलेंगे, किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म देखने को मिलेंगे, किंगडम फंगी के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमें देखने को मिलेंगे। Which are the ones that are only microscopic? तो इनमें से कौन से जो होते हैं जो माइक्रोस्कोपिक होते हैं? Microbes are present everywhere. तो microbes के बारे में हम पढ़ेंगे। Microbes हमें प्रत्येक प्लेस पर देखने को मिलेंगे, जैसे कि हमें ये सॉइल के अंदर भी देखने को मिल सकते हैं, पानी के अंदर भी देखने को मिल सकते हैं, हवा के अंदर भी, एयर के अंदर भी देख सकने को मिल सकते हैं, यहाँ तक कि हमारी बॉडी के अंदर भी, एनिमल्स की बॉडी के अंदर भी, प्लांट की बॉडी के अंदर भी ये microbes रहते हैं।
They are present even at site where no other life form could possibility exist. ये केवल उन्हीं साइट पर, उन्हीं जगहों पर ही नहीं मिलेंगे हमें जहाँ पर लाइफ फॉर्म जो है पॉसिबल है। ये उनसे भी अलग हमें कुछ जगह पर, कुछ साइट पर देखने को मिलेंगे। जैसे कि वो साइट कौन-कौन सी हैं, deep inside the glaciers, glaciers के डीप में, ग्लेशियर्स की गहराई मतलब जो गर्म पानी के झरने होते हैं जिन्हें हम थर्मल वेंट बोलते हैं, उनकी गहराई में भी हमें ये देखने को मिल सकते हैं microbes. Where the high temperature may be as high as hundred degree, और ये हंड्रेड डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर भी हमें देखने को मिलते हैं। ये बैक्टीरियाज होते हैं जिन्हें हम हाइपोथर्मल बैक्टीरिया बोलते हैं। डीप इन द सॉइल, ये सॉइल के अंदर भी हमें देखने को मिलेंगे। Under the layer of snow several metre thick, और जो स्नो की, जो बर्फ़ की अंदर तक की, नीचे तक की लेयर्स में भी हमें microbes देखने को मिलेंगे। इन हाईली एसिडिक एनवायरनमेंट, यहाँ तक कि ज़्यादा एसिडिटी वाले, ज़्यादा एसिडिटी वाले एनवायरनमेंट में भी हमें ये देखने को मिल सकते हैं। तो आइए अब बात करते हैं आगे microbes के बारे में। <clears throat> Microbes are diverse protozoa, bacteria, fungi, microscopic plant, virus, viroid and prions. Microbes हमें किन किन फॉर्म में देखने को मिलेंगे? प्रोटोजोआ की फॉर्म में, बैक्टीरिया की फॉर्म में, फंगी की फॉर्म में, माइक्रोस्कोपिक प्लांट की फॉर्म में, वायरसेस की फॉर्म में, वायरॉइड की फॉर्म में और प्रायंस की फॉर्म में। ठीक है, प्रोटोजोआ में आपके प्लाज्मोडियम वगैरह आते हैं, बैक्टीरिया का आपने देखा ही है, फंगी, यीस्ट वगैरह जो है, माइक्रोस्कोपिक कुछ छोटे छोटे बहुत ऐसे छोटे जो एल्गी वगैरह में कुछ आने वाले यूनिसेलुलर एल्गी जो होती है उसमें प्लांट आते हैं आपके, वायरसेज होते हैं, वायरॉइड और प्रायंस जो होते हैं वायरस से छोटे लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, ये वायरस से भी छोटे लिविंग ऑर्गेनिज्म है। और इसके बाद प्रोटीनियस इन्फेक्शियस एजेंट, जो प्रायंस होते हैं वो प्रोटीनियस इन्फेक्शियस एजेंट होते हैं, मतलब प्रोटीन्स के इनके इनका जो प्रोटीन होता है वो किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर अगर जाएगा तो वहाँ से इन्फेक्शन फैला देता है। आइए 10.1 और 10.2 वाले फिगर को देखते हैं। तो ये वाले जो आपके वो 10.1 वाले हैं, ये वाले आपके 10.2 वाले हैं। ये आपका रॉड शेप बैक्टीरिया है, ये आपका स्पेरिकल बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरियोफेज है और ये एडिनोवायरस है। तो ये कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो आपका एनसीईआरटी में डिफाइन किया हुआ है भाई 10.1 और 10.2 में कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म को शो किया हुआ है। तो इसके बाद देखते हैं, microbes like bacteria and many fungi can be grow in nutritive media to form colonies.
जो microbes होते हैं जैसे कि बैक्टीरिया या फंगी को जब हम ग्रो कराते हैं न्यूट्रिटिव मीडिया पे, मतलब इनको भोजन देने वाले प्लेस पे, ऐसे मीडिया पे ग्रो कराते हैं, तो इनका जो नाम देते हैं उस प्लेस को नाम देते हैं कॉलोनीज। तो उनका जो रूप बनता है वहाँ पे जब बहुत सारे बैक्टीरिया ग्रो करते हैं, बहुत सारी फंगी जब ग्रो करती है, तो वहाँ पे वो लाखों करोड़ों की संख्या में इकट्ठे होते हैं, तो उसको हम कॉलोनीज बोलते हैं। That can be seen with the naked eyes, और इन कॉलोनीज को हम नेक्ड आई से देख सकते हैं। Such culture are useful in studies on micro organism. जो ये कल्चर होता है ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म की स्टडी के लिए इम्पोर्टेंट है। इनको जब हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म की स्टडी करते हैं तो पहले उनको कल्चरल मीडिया में ग्रो कराते हैं, उनको कल्चरल प्लेट पे ग्रो कराते हैं। तो इनको कल्चरल प्लेट पे ग्रो कराया जाता है। तो वो कल्चरल प्लेट दिखा देता हूँ मैं आपको, ncert की आपकी पीछे डायग्राम में अगले पेज पे दिया हुआ है। तो जैसे कि आपका ये है, कुछ बैक्टीरिया हैं जो आपका एक कल्चरल प्लेट पे ग्रो होते हुए दिखाई दे रहे हैं, और यहाँ पे कुछ आपकी फंगी है जो कल्चरल प्लेट पे ग्रो होती हुई हमें दिखाई दे रही है। ठीक है गाइस, तो आइए नेक्स्ट अब चलते हैं आगे की तरफ। इन chapter 8, आपने chapter 8 में देखा है, you have read that microbes cause a large number of disease in human being. जो microbes हैं उनके कारण मनुष्य के अंदर बहुत सारी डिसीज जो हैं, बड़ी संख्या में डिसीज पैदा की गई थी। वहाँ पे हमने पढ़ा था डिसीज के बारे में। They also cause disease in animals and plants. ये डिसीज जो होती हैं वो एनिमल्स में भी हो सकती हैं और प्लांट के अंदर भी हमें देखने को मिलती हैं। But this could not make you think that all microbes are harmful. परंतु हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि सभी microbes जो होते हैं वो हमारे लिए हार्मफुल होते हैं, वो हमारे लिए नुकसानदायक हैं। Several microbes are useful to man in diverse ways. कुछ microbes हमारे लिए एक तरीके से अलग-अलग तरीके से यूजफुल भी होते हैं, प्रयोगदायक भी होते हैं। Some of most important contribution of microbes to human welfare are discuss in chapter. तो कुछ इम्पोर्टेंट microbes के बारे में इस chapter के अंदर पढ़ेंगे जो human welfare के लिए बहुत ही बड़ा योगदान देते हैं। आइए अब बात करते हैं microbes in household product की। जो microbes होते हैं, ये जो छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं, इनका हम अपने घरों में प्रोडक्ट बनाने के लिए कैसे उपयोग करते हैं। तो you would be surprise to know that we use microbes और प्रोडक्ट derived from every day. तो आप सरप्राइज हो जाएँगे ये सोचकर कि प्रत्येक दिन हमारे घरों के अंदर microbes का यूज करके हम कुछ प्रोडक्ट तैयार करवाते हैं। तो एक common example is the production of curd from milk तो एक कॉमन एग्जाम्पल है जिसमें हम क्या काम कर रहे हैं, दूध से दही को बनाने का काम करते हैं, तो वो भी हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हेल्प से काम होता है। तो उसके अंदर कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है, micro organism such as lactobacillus. उसके अंदर होता है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया। लैक्टोबैसिलस एक बैक्टीरिया होता है जिसको हम दूसरा नाम बोलते हैं लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, जो कि क्या काम करता है, मिल्क के अंदर ग्रो होता है और वहाँ से उसको कर्ड में, मिल्क को कर्ड के रूप में कन्वर्ट कर देता है। ड्यूरिंग ग्रोथ, ग्रोथ के टाइम पे वो L A B produce acid, तो जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होता है वो एसिड प्रोड्यूस करता है, और जो एसिड क्या काम कराता है, coagulate and partially digest milk protein. Milk protein को बैक्टीरिया के द्वारा डाइजेस्ट किया जाता है और मिल्क को डाइजेस्ट करने के बाद में मिल्क को कोगुलेट कर देता है, मिल्क को जमाने का काम कर देता है। A small amount of curd added to fresh milk. तो सबसे पहले क्या काम करते हैं इसको करने के लिए, हम जो हमारे पास में मिल्क, फ्रेश मिल्क होगा उसके अंदर हम छोटी मात्रा में कर्ड डालते हैं, जिसे हम बोलते हैं इनोकुलम या फिर बोलेंगे स्टार्टर। उसे डालेंगे तो उसके अंदर बहुत सारे लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया पहले से ही होते हैं। जैसे ही वो मिल्क के अंदर जाएँगे तो मिल्क के अंदर उन्हें सूटेबल टेम्परेचर होना चाहिए। सूटेबल टेम्परेचर के टाइम पर मतलब जिस टेम्परेचर में ना तो ज़्यादा गर्म होना चाहिए ना ज़्यादा ठंडा होना चाहिए, जहाँ पे वो मल्टीप्लाई कर सकते हैं, जहाँ पे वो अपनी जनसंख्या ज़्यादा बढ़ा सकें, तो उस टाइम पर वो काम करेंगे वहाँ पे। तो इसलिए उनको सूटेबल टेम्परेचर होना चाहिए। Thus converting milk to curd, और वो क्या काम करेंगे, दूध को दही में कन्वर्ट कर देंगे। Which improve its nutritional quality by increase vitamin B twelve. वो क्या काम करते हैं, मैंने भी बताया था, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने का काम करते हैं, और प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के बाद में उसकी दही के अंदर न्यूट्रिशनल क्वालिटी को इंक्रीज कराएँगे और उसमें ज़्यादा जो क्वालिटी मिलेगी हमें दही के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसके बाद नेक्स्ट है आपका in our disease in our stomach, in our stomach too the L A B play very beneficial role in checking disease causing microbes. जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होते हैं वो एक बेनिफिशियल रोल भी प्ले करते हैं हमारे किसके अंदर, स्टोमक के अंदर। वो रोल क्या है, वो रोल है आपका हमारे स्टोमक के अंदर ये डिसीज़ को चेक करते रहते हैं कि हमारे स्टोमक के अंदर जो कुछ microbes जो इंटर कर रहे हैं, जैसे बैक्टीरिया कुछ इंटर करते रहते हैं जो हमारे बॉडी के अंदर डिसीज़ फैलाएँगे, उन डिसीज़ को चेक करेंगे। आइए आगे देखते हैं। The dough which is used for making food such as dosa and idli.
डो का मतलब आटा। आटे का जो यूज करते हैं हम क्या क्या बनाने के लिए, डोसा बनाने के लिए, इडली बनाने के लिए। तो वहाँ पे हम क्या काम करते हैं, वहाँ पे भी हम microbes की हेल्प से काम करते हैं। और कौन से माइक्रोब का यूज हो रहा, बैक्टीरिया का। तो बैक्टीरिया को हम फर्मेंटेड, बैक्टीरिया की हेल्प से हम आटे को फर्मेंटेड करा के डोसा और इडली तैयार करवाते हैं। तो वहाँ पर बैक्टीरिया क्या काम करता है, बैक्टीरिया जो होता है वो आटे को पुफ्ड अप कर देता है। किस, और पुफ्ड अप किसके कारण होता है, प्रोडक्शन ऑफ सी ओ टू। मतलब कि बैक्टीरिया क्या काम करेगा, बैक्टीरिया सी ओ टू गैस का प्रोडक्शन करेगा, जिसकी वजह से जो आटा होगा वो पुफ्ड अप हो जाएगा, मतलब कि फूल जाएगा। Can you tell which metabolic pathway is taking place resulting in formation of C O two. तो आप यहाँ पे कह सकते हैं कि जो मतलब बैक्टीरिया के अंदर कुछ मेटाबॉलिक, कुछ केमिकल रिएक्शंस हुई होंगी जिसके रिजल्ट में कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्मेशन हुई है। ठीक है। Similarly the dough which is used for making bread, same इसी तरीके से जो हम डो होते हैं, जो आटा होता है, उसका ब्रेड बनाने के लिए यूज करते हैं। ठीक है। तो is fermented using baker's yeast. तो वहाँ पे जो हम यीस्ट का प्रयोग करते हैं, किसका प्रयोग करते हैं, यीस्ट का प्रयोग, जिस microbes का प्रयोग करते हैं उस microbes को हम बेकर यीस्ट बोल रहे हैं। क्यों बोल रहे हैं बेकर यीस्ट, ये भी बताऊँगा अभी। जिसका नाम है सैक्रोमाइसिस सर्विसेज। सैक्रोमाइसिस सर्विसेज एक यीस्ट है, ये एक फंगी है। इसके द्वारा बहुत सारे बेकरी मटेरियल बनाए जाते हैं, जैसे ब्रेड हो गया, केक हो गया, बिस्किट्स हो गए और बर्गर्स हो गया, पिज़्ज़ा हो गया। ये बेकरी मटेरियल बना रहा है, इसलिए इसको हम बेकर्स यीस्ट नाम दे रहे हैं। इसके बाद a number of traditional drink and foods are also made by fermentation by microbes. तो जो आजकल ट्रेडिशनल, जो आजकल के दिनों में जो चलने वाली ड्रिंक है, जो पीने वाली चीज़ है, और जो कुछ फूड जो हैं वो भी microbes की फर्मेंटेशन के द्वारा बनाए जाते हैं, जिससे ट्रेडिशनल ड्रिंक का नाम है टॉडी। तो टॉडी जो है एक ट्रेडिशनल ड्रिंक है जो कि साउथर्न इंडिया के अंदर बनाई जाती है, जो जो दक्षिणी भारत होता है वहाँ पे। सेप फ्रॉम पाल्म, पाल्म के सेप को फर्मेंट करके टॉडी ड्रिंक जो है बनाई जाती है। ठीक है। Microbes are also used in ferment sap. Microbes का यूज हम फिश को फर्मेंट करने में भी करते हैं, सोयाबीन को फर्मेंट करने में भी करते हैं, बेम्बू प्लांट की सूट को फर्मेंट करने में भी करते हैं, जहाँ से कि हम अलग-अलग तरीके का भोजन बनाने का काम करते हैं, फिश से, सोयाबीन से, बेम्बू सूट से। इसके बाद next, cheese is the one of oldest food item in which microbes were used. Cheese भी, पनीर का भी पनीर एक ओल्डेस्ट फूड आइटम है, एक पुराना फूड आइटम है जिसको हम microbes की हेल्प से बनाते हैं। मतलब पुराने टाइम से microbes जो microbes की हेल्प से हम चीज़ को बनाते आ रहे हैं, इसलिए बोला है। तो different varieties of cheese are known by their characteristics, texture, flavour and taste. तो डिफरेंट टाइप की वेराइटीज में चीज़ आपको देखने को मिलती है, उसके टेक्सचर के रूप में, मतलब उसकी बनावट के बेस पे, उसके फ्लेवर के बेस पे, उसके टेस्ट के बेस पे। तो यहाँ पे specificity coming from the microbes use, तो वहाँ पे स्पेशल अलग अलग टाइप के माइक्रोब का यूज करते हैं, जिसकी वजह से उनका टेस्ट अलग होता है, जिसकी वजह से उनका फ्लेवर अलग होता है, जिसकी वजह से उनकी थोड़ी शेप भी अलग हो जाती है। एग्जाम्पल के रूप में बात करते हैं तो एक लार्ज होल्स वाली एक चीज़ होती है जिसे बोलते हैं स्विस चीज़। तो स्विस चीज़ को भी हम microbes की हेल्प से ग्रो कराते हैं और microbes का नाम है आपका प्रोपिनोरी, प्रोपिनो बैक्टीरियम शर्मनानी, ठीक है, प्रोपिनी बैक्टीरियम शर्मानी। तो प्रोपिनी बैक्टीरियम शर्मानी के द्वारा हम क्या काम करते हैं, स्विस चीज़ को बनाने का काम करते हैं। और यहाँ पे स्विस चीज़ जो होगी आपकी सेम, यहाँ पे बैक्टीरिया ने वहाँ पे जो काम किया था आटे के अंदर, ऐसे ही यहाँ पे करेगा। यहाँ पे भी वो कार्बन डाइऑक्साइड का प्रोडक्शन करेगा बड़े अमाउंट में, जिसकी वजह से आपकी जो स्विस चीज़ है उसके अंदर लार्ज होल हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका रॉकफोर्टी चीज़। रॉकफोर्टी चीज़ को भी हम ripened by growing specific fungi, कुछ फंगी के द्वारा, स्पेसिफिक फंगी के द्वारा उसे ग्रो कराया जाता है, जिसका नाम होता है, जिस फंगी का नाम है roqueforti penicillium. Penicillium roqueforti fungi है, जिसके द्वारा हम रॉकफोर्ट चीज़ को बनाने का काम करवाते हैं। तो ये microbes हैं, इनका प्रयोग हम किसके अंदर कर रहे हैं, household products के अंदर कर रहे हैं। तो आपने household products को देखा है।